इस सवाल में हमें दिए हुए फलन का समाकलन ज्ञात करना है। तो इस फलन में हमारे पास ऊपर एक बड़ा सा टर्म है और नीचे सिर्फ एक्स स्क्वायर है और इन दोनों का एक फ्रैक्शन बनाया हुआ है। तो ये देख के मुझे ये लग रहा है कि अगर मैं इसको तीन फ्रैक्शंस में तोड़ दूं कुछ इस तरीके से, पहला फ्रैक्शन हो जाएगा मेरा x cube by x square, x cube by x square plus five x square by x square minus four by x square. तो मैंने इसको तीन फ्रैक्शंस में तोड़ दिया है और बाहर हमारा dx है। ये करने से मैं इन तीनों भागों को integral of x to the power n dx वाले सूत्र से हल कर सकता हूँ। ये जो इंटीग्रल होता है या ये जो समाकलन होता है वो होता है x to the power n plus one divided by n plus one plus कोई कांस्टेंट c। तो इसका अगर हम यूज़ करें तो यहाँ पे देखते हैं हमें क्या मिलेगा। पहले हम इनको और सुलझा लेते हैं। तो x स्क्वायर है, x क्यूब है, यहाँ पे हमें x मिलेगा, integral of x dx। अब यहाँ पे तीन अलग अलग भाग हैं इस ब्रैकेट के अंदर, तो हमें पता है कि अगर मेरे पास दो फलन हो f और g और मुझे उनका इंटीग्रेशन करना हो तो मैं इसको दो भागों में तोड़ सकता हूँ, f dx plus integral of g dx। तो यही चीज़ मैं यहाँ पे करूँगा, इन तीनों को अलग अलग तोड़ दूंगा। तो पहले भाग में मेरे पास सिर्फ x है, फिर दूसरे भाग में x स्क्वायर और x स्क्वायर गए, मेरे पास क्या बचेगा, बस फाइव बचेगा, five d x minus integral of four by x square d x. चलो अब सबसे पहले के लिए हमें दिख रहा है कि हमारा जो n है यहाँ पे ये वन है, इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करना है हमें। N अगर हमारा वन है तो ये हो जाएगा x to the power one plus one divided by one plus one. अब इसमें एक कांस्टेंट भी आएगा तो इस कांस्टेंट को हम सी वन बोल देते हैं, ठीक है। फिर दूसरे वाले के लिए ये फाइव तो हमारा कांस्टेंट है, इस फाइव के साथ हम लिख सकते हैं x to the power zero, five into one है, वन हमारा x to the power zero होता है। तो इसको करने के लिए हम पहले फाइव को बाहर भेज देंगे। अब x to the power zero पे हम यही फॉर्मूला लगा सकते हैं। x to the power zero पे अगर हम ये फॉर्मूला लगाए हमें क्या मिलेगा, x to the power zero plus one divided by zero plus one, है ना, प्लस सी टू। तो ये फॉर्मूला लगा के हमें इसका भी समाकलन मिल गया। आखिर में यहाँ पे हमारे पास फोर है, तो इस फोर को बाहर निकाल के हमें मिलेगा फोर, और इसका अंदर का जो इंटीग्रेशन है इसको हम लिख सकते हैं x to the power minus two d x. यहाँ पे फोर बाई एक्स स्क्वायर है, तो एक बार इसको देख के आपको लग सकता है कि ये फॉर्मूला यहाँ पे नहीं लगेगा, पर अगर मैं वन बाई एक्स स्क्वायर को x to the power minus two लिख दूँ तब हम इस फॉर्मूले को अप्लाई कर सकते हैं।
इस सूत्र को हम सभी n के लिए यूज़ कर सकते हैं सिवाय माइनस वन के। तो अगर n माइनस वन के बराबर हो यानी वन बाई एक्स हो, तब हम इस सूत्र का इस्तेमाल नहीं कर सकते, पर इसके अलावा हम सारे n के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे n हमारा माइनस टू है तो हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। चलो करते हैं। तो यहाँ पे हमें मिल जाएगा x square by two plus c one, इसमें मिल जाएगा हमें five x plus c two. अब इसमें करते हैं minus four x to the power minus two plus one, n की जगह माइनस टू रख दिया, divided by minus two plus one, और यहाँ पे एक और मिल जाएगा सी थ्री। अब इन कॉन्स्टेंट्स को हम सबको एक साथ कर सकते हैं। ये सी वन है, ये सी टू है, ये सी थ्री है, इन तीनों को हम जोड़ के कुछ सी बोल देते हैं, तो ये तीनों मिलके बन जाएंगे प्लस सी, और बाकी सारे एक्स को अलग रख देते हैं। तो बाकी हमारे पास पहला टर्म था एक्स स्क्वायर प्लस टू, दूसरा टर्म था फाइव एक्स, और आखिरी टर्म है minus four x to the power ये हो जाएगा माइनस वन, यानी कि ये फोर बाई एक्स की तरह हो जाएगा, और नीचे है हमारे पास माइनस टू प्लस वन यानी माइनस वन, ये माइनस वन ऊपर आके इसको प्लस बना देगा। तो यहाँ पे मैं प्लस सी को सामने लिख देता हूँ, इसको थोड़ा दूर है, इसको <laughs> इधर ले आते हैं। तो इस तरीके से ये हमारा समाकलन है दिए हुए प्रश्न का। तो इस तरीके से हमने इसको हल किया। चलिए एक और सवाल करते हैं जिसमें हमें समाकलन करना हो। तो ये हमारा अगला समाकलन है। यहाँ पे भी मुझे दिख रहा है ऊपर मेरे पास दो चीज़ें हैं और नीचे एक ही चीज़ है, तो फिर से मैं इसको तोड़ने की कोशिश करता हूँ। मैं इसको फिर से two by cos square x, ये मेरा पहला भाग हो जाएगा, और दूसरा भाग हो जाएगा three sine x by cos square x d x. ठीक है, अब one by cos square x को हम सेक्स स्क्वायर एक्स बोल सकते हैं, two sec square x d x हो जाएगा ये, और माइनस इस थ्री को मैं बाहर ले जाता हूँ। अब यहाँ पे मैं sine x by cos x को अलग कर देता हूँ और वन बाई कॉस एक्स को अलग लिख देता हूँ। ऐसा मैं क्यों कर रहा हूँ आपको अभी दिखेगा। सेक्स स्क्वायर एक्स का समाकलन होता है tan x, तो ये हमें दे देगा two tan x plus c one, और यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो ये मुझे दे रहा है tan x into one by cos x होता है सेक एक्स डी एक्स। मुझे याद है जब हम सेक एक्स का अवकलज लेते थे तो ये हमें मिलता था सेक एक्स tan x के बराबर। तो क्योंकि हमें ये पता था इसीलिए मैं सेक एक्स tan x लेके आना चाहता था ताकि मैं इसके समाकलन को सीधा सेक एक्स लिख सकूं। तो यही करेंगे हम यहाँ पे, ये हमें दे देगा two tan x plus c one minus three, ये पूरा समाकलन हो जाएगा मेरा sec x plus c two. अब फिर से हम इन सी वन और सी टू को एक साथ लिख के सी कर देंगे, तो ये हो जाएगा हमारा two tan x minus three sec x plus c. ये है हमारा उत्तर।